जिले के चंदिया नगर परिषद क्षेत्र में रविवार की रात मेंटेनेंस के दौरान खंभे पर चढ़े दो लाइनमैन करंट की चपेट में आ गए। इस घटना में बुरी तरह से झुलसने के साथ ही दोनों लाइनमैन खंभे की ऊंचाई से नीचे भी गिर गए। इस घटना में उन्हें चोट भी आई है। आसपास के लोगों ने इस बारे में जानकारी देते हुए बताया कि मेंटेनेंस के लिए पोल पर चढ़े दोनों लाइनमैन को गंभीर रूप से झुलसने की खबर है। चंदिया थाना अंतर्गत बिसेरी मोहल्ले के आगे बेयर हाउस के करीब हुए इस हादसे में दोनों गंभीर हैं। इसमें से एक घायल अरविंद साहू को जबलपुर रेफर कर दिया गया है। वहीं बल्लू पिता जिया लाल यादव फिलहाल चंदिया अस्पताल में इलाजरत हैं। हालांकि दोनों ही लाइनमैन की स्थिति के बारे में फिलहाल डॉक्टरों ने कुछ भी कहने से इनकार कर दिया है। डॉक्टरों का कहना है कि फिलहाल मरीजों का उपचार किया जा रहा है और उपचार के बाद ही पता चल पाएगा कि उनकी स्थिति कैसी है। डॉक्टरों ने इतना जरूर कहा है कि अरविंद ज्यादा घायल था, इसलिए उसे जबलपुर भेज दिया गया है। सूत्रों की माने तो बिजली विभाग की बड़ी लापरवाही की वजह से घटना हुई है। बताया जाता है कि मेंटेनेंस के लिए पोल पर चढ़े लाइनमैन के उतरने से पहले ही बिजली विभाग के कर्मचारियों ने लाइन ऑन कर दी, जिस कारण से यह घटना घटित हुई है। हालांकि अभी इस बारे में विभाग के अधिकारियों ने कोई पुष्टि नहीं की है कि घटना किस तरह से हुई है और इसके लिए कौन लोग जिम्मेदार हैं। उमरिया जिले में बिजली विभाग की व्यवस्था पूरी तरह से बदहाल है। उमरिया जिले के सभी क्षेत्रों में रोज कई कई घंटे बिजली बंद रहती है और इसके पीछे फॉल्ट को वजह बताया जाता है, जबकि महीने दो महीने में मेंटेनेंस के नाम पर पूरा का पूरा दिन बिजली बंद रखी जाती है। इसके बावजूद फॉल्ट आता रहता है। इसी तरह से फॉल्ट को सुधारने के लिए दोनों कर्मचारी विद्युत पोल पर चढ़े थे और बिजली के तारों के साथ जूझ रहे थे। इसी दौरान अचानक बिजली चालू हो गई और दोनों करंट की चपेट में आ गए।